विषय गणित, कक्षा प्रथम, पाठ दस, Pattern. प्यारे बच्चों, आज पाठ शुरू करने से पहले हम इन दो चित्रों को देखते हैं। यह है चित्र एक और यह चित्र दो। चित्र एक में फूल और पत्ती कहीं भी बने हुए हैं। वहीं दूसरी ओर चित्र दो में फूल और पत्ती का एक विशेष क्रम है। पहले फूल, फिर पत्ती, फिर फूल, फिर पत्ती। जब भी कोई वस्तु किसी एक विशेष क्रम में लगी होती है तो हम उसे Pattern कहते हैं। अब इन्हीं फूल और पत्ती से हम एक नया Pattern बनाते हैं। दो फूल, एक पत्ती, दो फूल, एक पत्ती। एक विशेष क्रम जब बार बार आता है तभी वह Pattern कहलाता है। अब आया आप सबको Pattern समझ में? आप भी अब फूल और पत्ती से अपनी पसंद का एक नया Pattern ज़रूर बनाइएगा। आप जानते हो, हम आकृतियों से भी अलग-अलग Pattern बना सकते हैं। चलो हम वर्ग, त्रिभुज और वृत्त से एक Pattern बनाते हैं। पहले एक वर्ग, फिर एक त्रिभुज, फिर एक वृत्त। उसके बाद फिर से एक वर्ग, त्रिभुज और वृत्त। बन गया हमारा Pattern. है ना कितना आसान? ऐसे ही हम अलग-अलग आकृतियों से अलग-अलग Pattern बना सकते हैं। हम संख्याओं से भी एक Pattern बना सकते हैं। और देखो, हमारी गिनती भी तो एक Pattern में ही है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ऐसे ही आगे बढ़ती जाती है। संख्याओं से कुछ और नए Pattern बनाते हैं। दो, चार, छः, आठ, दस। आपने देखा, हर संख्या में दो जोड़कर हमने एक Pattern बना दिया। दो में दो जोड़ा चार, चार में दो जोड़ा छः, छः में दो जोड़ा आठ और ऐसे ही जोड़ते जाएंगे। एक और Pattern भी हो सकता है। तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह। इसमें हमने क्या जोड़कर Pattern बनाया है? अरे बिल्कुल सही, तीन जोड़कर। हम Pattern संख्याओं को जोड़कर या घटाकर दोनों तरीके से बना सकते हैं।
चलो एक Pattern देखते हैं। पचपन, पचास, पैंतालीस, चालीस, पैंतीस। देखा आपने, इस Pattern में आने वाली संख्या पिछली संख्या से पाँच कम है और पाँच घटाकर एक Pattern बन गया। हमने देखा कि हम Pattern बना सकते हैं वस्तुओं से, आकृतियों से, संख्याओं से। बस अपने दिमाग की बत्ती जलाकर हम किसी भी Pattern को आगे बढ़ा सकते हैं। तो कुछ मिलकर अभ्यास करें। एक ऊपर एरो, एक नीचे एरो, एक ऊपर एरो, एक नीचे एरो। अब आगे का Pattern आप बताओ। अरे वाह, बिल्कुल सही। इसके बाद एक ऊपर एरो और फिर एक नीचे एरो। शाबाश। दूसरा सवाल, दस, बीस, तीस, चालीस और आगे क्या आएगा? हाँ सही, चालीस के बाद पचास, फिर साठ। आप तो Pattern सही समझ गए। चलो एक और प्रश्न करते हैं। बीस, अट्ठारह, सोलह, चौदह, तो आगे की दो संख्याएं क्या होगी? शाबाश, आपने सही पहचाना, बारह और दस। तो है ना Pattern कितना आसान और कितना मज़ेदार। अब आप आसानी से अपनी पाठ्य पुस्तक के सारे सवाल हल कर पाएंगे। चलो अगली क्लास में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, thank you.